हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। मैं फूलचंद मौर्य अपनी यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं कि अभी हमारे सामने होंडा की ट्विस्टर बाइक, जिसमें करंट का प्रॉब्लम आया है। ये बाइक जो है चलते चलते बंद होगी, साथ में इसका बैटरी वगैरह सब कुछ जो है डाउन पड़ गया है और इसका लाइट वगैरह भी कुछ भी नहीं जल रहा था। और आपको मैं टेस्ट करके अभी दिखाऊंगा कि इसमें किस तरह से प्रॉब्लम है, तो इसका प्रॉब्लम किस तरह से हमें सॉर्ट आउट करना है, इसको समझना कैसे है कि कहाँ पे क्या ख़राबी है। तो इन सभी को जानने से पहले आप लोग अगर हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन वाली जो घंटी है उसको भी ऑल पे क्लिक करके जो है इसको सेट कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो आपको लिए अपलोड करूं तो आपको सबसे उसके पहले उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ से की हमारा जो है ऑन है। की को ऑन करने के बाद में यहाँ से देख सकते हैं प्लग का लीड हमने ऐसे निकाला हुआ है। और चलिए मैं आपको किक को जो है प्रेस करके दिखाता हूँ। देख सकते हैं ज़रा सा भी कुछ भी नहीं इसमें जो है करंट आ रहा है। तो हमें इसको कैसे चेक करना है, चलिए मैं आपको स्टेप आपको तो जब भी आपकी बाइक में इस तरह से स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आए तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहाँ से जो है आपको इसको आपको सबसे पहले चेक करना है कि मैग्नेट की कॉइल में जो है आपके क्या परेशानी तो नहीं है। तो सबसे पहले आपको यहाँ से चेक करना है, ऐसे आपको ओपन करना है, ठीक है। यहाँ से इसे ओपन कर लेना है और यहाँ से इसको ओपन कर लेना है इसको भी। तो इसको सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ से जो वाइट वाले पे आया हुआ है वायर, इसमें एक टुकड़ा आपको जोड़ना है वायर का और बॉडी पे टच करके देखना है कि इसमें करंट आ रहा है कि नहीं। तो चलिए इसको टच करके मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए, देख सकते हैं कि किस तरह से इस पर स्पार्क आ रहा है। तो इससे हमें ये पता चलता है कि हमारे जो है मैग्नेट कॉइल में ख़राबी नहीं है। अगर इसमें जो करंट नहीं आता सफ़ेद वाले वायर में तो समझ लीजिए कि हमारी बाइक में ये प्रॉब्लम इसमें हो जाता। और ये जो ग्रीन कलर का वायर एक आपको दिख पा रहा होगा तो इसको भी आप देख सकते हैं। ये ग्रीन कलर का वायर जो है ये बॉडी अर्थ है और इसके साथ में आपका यहाँ पे एक ब्लैक है। तो ये ये दो वायर जो है निगेटिव पॉइंट रहता है, तो इससे मतलब नहीं होता है, ये आपको इसी में जो है आपको देखना होता है सिर्फ वाइट वाले में, ठीक है। और ये दूसरा होता है पिकअप कॉइल का। पिकअप कॉइल को आप मल्टीमीटर से किस तरह से चेक कर सकते हैं उसको भी आप जान सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है ये जो है मैं ये होता नहीं है इसमें ख़राबी। तो चलिए फिर भी मैं आपको टेस्ट करके दिखा देता हूँ कि इसमें कितना पॉइंट मल्टीमीटर से बताना चाहिए, इसमें ख़राबी है या नहीं है, इसको कैसे कंफर्म करें इसको, चलिए उसको मैं दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं मल्टीमीटर को सबसे पहले आपको क्वान्टिटी पे करना है, यहाँ पे लाना है, क्वान्टिटी पे हमने कर लिया है। इसके बाद में हमने जो है इसका जो प्लस पॉइंट जो है इसके वायर में लगाया हुआ है, देख सकते हैं अभी प्लस पॉइंट जो है हमारा ये येलो और जो ब्लू कलर का है इस वायर को जो देख सकते हैं कि हमने इसमें टच किया है। दूसरा जो है हमने बॉडी अर्थ लिया है, चाहे तो आप इंजन से ले ले सकते हैं या चाहें आप उसको वहाँ से ले सकते हैं। तो देख सकते हैं इंजन को हमने वहाँ से इंजन से लिया, चाहे आप वहाँ से वायर ग्रीन पे ले सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं, दोनों में से आप किसी भी जगह से आप उसको टच करके देख सकते हैं। तो ये जो है हमारा देख सकते हैं अभी एक सौ सत्ताईस अट्ठाईस के आसपास आ रहा है, देख सकते हैं सत्ताईस एग्जैक्ट जो हमारा है एक सौ सत्ताईस या अट्ठाईस इसी के बीच में आ रहा है, क्योंकि ये जो हिल जाता है इस वजह से कम ज़्यादा हो जाता है। तो इससे हमारा पता चलता है कि हमारा जो है ये जो कॉयल जो है ये सही है। तो यहाँ से हमारा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए आगे का स्टेप मैं आपको दिखाता हूँ कि कहाँ पे ये सीधे वायर को हमें क्या करना है, यहाँ से इसको कनेक्ट कर देना है इस सॉकेट पे।
इस वायर जाता है।
तो चलिए मैं यहाँ से कनेक्ट करके उसके बाद में आगे कहाँ पे चेक करना है उसको मैं दिखाता हूँ। तो वहाँ से जो है व्हाइट वाला वायर जो निकलता है सीधे इससे होते हुए देख सकते हैं यहाँ पे आया हुआ है। ये वायर यहाँ से होते हुए सीधे आता है आपका यहाँ पे चार्जर, जिसको रेगुलेटर बोलते हैं। तो हमें ये चेक करना है कि यहाँ से ये जो करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो चलिए इसको मैं टेस्ट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे व्हाइट वाले वायर पे आपको चेक करना है कि यहाँ तक करंट आ रहा है कि नहीं। पहले हमें इनपुट ही चेक करना होता है। जब भी यहाँ से करंट मैग्नेट से आए तो आपको इनपुट यहाँ से चेक करना है। चलिए यहाँ से लगा के और इसके बाद में मैं टच करता हूँ और किक को मारता हूँ। चलिए नज़दीक करता हूँ थोड़ा। देख सकते हैं कि इसमें करंट जरा सा भी नहीं आ रहा। तो इससे हमारा ये पता चल रहा है कि जो हमारा इनपुट लाइन जो है ये बाइक का यहाँ पे ख़राब है। तो ये वायर कटा भी हो सकता है, ये शॉर्ट भी हो सकता है या और कुछ भी प्रॉब्लम। अगर इसमें वायर में आता है तो आपको जो है यहाँ तक करंट अगर आ जाएगा जब, तो उसके लिए क्या करना होगा आपको, यहाँ से दो वायर यहाँ से और जो है इसमें आपको चेक करना होता है। देख सकते हैं ये बैटरी जो रेड है ये सीधे यहाँ पे रेड यहाँ से होते हुए देख सकते हैं सीडीआई में चला गया है। यहाँ पे देख सकते हैं बारह वोल्ट की सप्लाई यहाँ से चली जाती है, ठीक है। वहाँ से एक वायर यहाँ से जाता है और यहाँ पे देख सकते हैं दो वायर इसमें से निकला है। एक जो है सीडीआई में ये मोटा वाला रेड वाला गया है और पतला वाला जो है सीधे आपका यहाँ पे बैटरी पे देख सकते हैं यहाँ पे चला आया हुआ है बैटरी के चार्जर पॉइंट पे, यहाँ पे यहाँ से चार्जिंग जहाँ से होता है बाइक, ठीक है। तो ये आपको पता चल गया होगा। तो यहाँ से ये जो है आ रहा है, तो ये वायर जो है सबसे पहले हमें इसका करंट यहीं से लाना है। और जो दूसरा वायर है येलो कलर का यहाँ पे देख सकते हैं, ये है जो आपका हेडलाइट का प्रॉब्लम जो है यहाँ से सॉल्व इससे होता है। अगर ये बाइक में जो है इनपुट आएगा और येलो में नहीं आएगा अगर करंट, तो इससे ये पता चलेगा कि ये आपका रेक्टिफायर जो है ये ख़राब है, क्योंकि इनपुट जो है आने के बाद में आउटपुट ये दो जगह से ये कन्वर्ट करके भेजता है, एक रेड पे और दूसरा जो है येलो पे। येलो जो है लाइटिंग के लिए चला जाता है और ये जो है रेड वाला जो है ये जो है स्टार्टिंग के साथ में इसका जो है बैटरी चार्जिंग के लिए चला जाता है, ठीक है। तो ये जो दो वायर जो है यहाँ से आता है। तो चलिए सबसे पहले हमें इनपुट करंट को चेक करना है।
कौन कहा था?
तो सबसे पहले वहाँ से जब आता है, आ, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है आपका यहाँ से ग्रीन है इस पर और ये जो है ये सेंसर का है, तो इससे हमें कुछ भी मतलब नहीं है। जो यहाँ पे कार्बोरेटर का सेंसर लगा रहता है वो है। और दूसरा यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है पिकअप कॉयल का आता है। और एक जो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है आपका स्टार्टिंग के लिए यहाँ से जाता है, ये देख सकते हैं येलो और जो है ब्लैक जो है ये आपका स्टार्टिंग के लिए जाता है ये वायर, ठीक है। तो ये जो है इसी वायर का जो है आउटपुट, जब भी आपको सीडीआई को चेक करना हो तो वहाँ से इनपुट जो यहाँ से देख सकता है बारह वोल्ट यहाँ पे ये रेड पे आना चाहिए। साथ में इसको आपको चेक करना है यहाँ से, अगर यहाँ से आउटपुट दे रहा है तो समझ जाइएगा कि आपके बाइक में जो है ये सीडीआई की प्रॉब्लम नहीं है। अगर सीडीआई की प्रॉब्लम होगी तो इस वाले वायर में आपको चेक करना है सिर्फ, ठीक है। इस वायर को आपको चेक कर लेना है। और इसका पॉइंट चलिए मैं एच टी कॉयल पे दिखाता हूँ। इसका पॉइंट आप एच टी कॉयल पर देख सकते हैं। तो ये जो दो, ये वाला कलर जो है इसमें करंट आना चाहिए। जब भी आपके बाइक में अगर सीडीआई से करंट आता है तो इसके बाद में आपको डायरेक्ट यहाँ से इसको निकाल के ऐसे चेक करना है, ठीक है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ऐसे आ, आप इसको जब निकालेंगे ऐसे तो इसका यहाँ से वायर जोड़ के बॉडी पे जब टच करेंगे तो यहाँ से करंट आना चाहिए। अगर ये जो करंट यहाँ तक भी आ जाता है तब आपको समझना है कि ये जो है कॉयल ख़राब है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ तक करंट चेक करना होता है। तो यहाँ तक करंट तो आएगा ही, साथ में हमें सबसे पहले इसका देखना है कि इनपुट जो करंट कहाँ से गायब है। तो हमने देख सकते हैं कि यहाँ से वायर को खींचा हुआ है पहले से ही, तो यहाँ से अभी वायर कटा नहीं दिख पा रहा है। तो चलिए और कहीं पे भी चेक करता हूँ, देखता हूँ कि कहाँ से ये कटा है। तो चलिए यहाँ से पहले मैं यहीं से शुरुआत करता हूँ। यहाँ से खींचने के बाद में शुरुआत से ही चेक करने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि यहीं से हमको देखना होता है। यहाँ से शुरुआत यहीं से होता है। तो सबसे पहले हमें इस कपलर को ऊपर करना है और चेक करना है कि इसका सॉकेट गया कहाँ से है। देख सकते हैं, देख सकते हैं फ्रेंड कि यहीं से ये वायर जो है ये जो है कटा हुआ है, देख सकते हैं ये वायर देख सकते हैं शुरुआत से ही कटा हुआ है। यहाँ से कार्बन कुछ बना हुआ है, ये शायद पहले से ही ज्वाइंट था जो रबड़ के अंदर था, इसलिए हम लोगों का निगाह नहीं गया पहले, तो जिस वजह से ये प्रॉब्लम आया। तो चलिए इसका वायर मैं जोड़ता हूँ, उसके बाद में मैं करंट आपको चेक करके दिखाता हूँ कि देखिए कि आता है कि नहीं। तो फ्रेंड देख सकते हैं किस तरह से इसका वायर का किस तरह से स्थिति है, देख सकते हैं कहाँ से बीच बीच से ब्रेक हुआ है। तो इसको हमें पहले टेस्ट करना है सबसे पहले यहाँ से जोड़ने के बाद में। तो चलिए टेस्ट करके दिखाता हूँ। तो फ्रेंड देख सकते हैं कि हमने यहाँ से वायर को पहले टच कर दिया, जोड़ दिया, देख सकते हैं। बाद में मैं इसका टेपिंग करूँगा, वायर इसका कट करके दूसरा वायर इसमें जोड़ूंगा। चलिए मैं आपको करंट यहाँ से पहले चेक करा देता हूँ ऊपर से कि अभी ये करंट यहाँ पे आने लगा है कि नहीं। तो चलिए इनपुट पहले इनपुट का वायर वहाँ से जोड़ना है, उसके बाद मैं आपको चेक करना। चलिए देखता हूँ, देख सकते हैं देख सकते हैं कितना तेज़ी से यहाँ पे जाने लगा। तो चलिए ये यहाँ से हमारा जो है इनपुट आ गया है, इस, इसको आपने देख लिया। तो यहाँ से ज्वाइंट करता हूँ और आपको सीधे पलक पे दिखाता हूँ कि करंट अभी आने लगा कि नहीं। तो सबसे पहले चलिए यहाँ पे एच एच टी कॉयल वाले वायर पे मैं टच करके और मैं आपको बॉडी पे टच करके दिखाता हूँ कि यहाँ तक आ रहा है कि नहीं, किस तरह से इस पर स्पार्क आना चाहिए, इसको पहले आपको देखना है, जानना है। तो चलिए आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं कितना तेज़ी से यहाँ से स्पार्क आ रहा है। तो यहाँ से आने के बाद में हाई टेंशन पे सीधे जाता है। तो चलिए यहाँ से जोड़ता हूँ इसको और उसके बाद हाई टेंशन पे दिखाता हूँ। तो आपको मैं दिखा देता हूँ अच्छे से, देख सकते हैं कि किस तरह से ये है। और अभी हमारी बाइक देख सकते हैं पलक पे हमने जब किया तो हमारी बाइक स्टार्ट हो चुकी है। तो फ्रेंड आपने देखा कि किस तरह से इस बाइक में जो है ये प्रॉब्लम हो रहा था और बाइक हमारी जो है स्टार्ट हो चुकी है और इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं था, बस वही वायर के वजह से बैटरी चार्जिंग भी नहीं कर रहा था, साथ में स्टार्टिंग का भी प्रॉब्लम आया, जिसकी वजह से हमें सब कुछ इसका खोलना पड़ा और इसका सब कुछ सी डी आई वगैरह जितना भी है सब सब पार्ट सब कुछ सही है और ये अब हमारा ये सही हो चुका है। तो इससे वापस मैं फिर से सेट करूँगा और कंप्लीट करके चले मैं स्टार्ट करके फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि बाइक हमारी किस।
तो फ्रेंड देख सकते हैं कि हमने गाड़ी को रेडी कर दिया है। तो चलिए स्टार्ट करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं बाइक हमारी अभी स्टार्ट है इस वक्त। तो हमारा ये प्रॉब्लम इस तरह से सॉल्व हो चुका है। तो अगर आपके बाइक में इस तरह से प्रॉब्लम आता है तो इसी तरह से आपको स्टेप करके और प्रॉब्लम को अच्छी तरीके से इसको समझ सकते हैं और सॉल्व कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। साथ में चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको हमारे इस चैनल पे बाइक से रिलेटेड वीडियो मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।